जी हाँ दोस्तों, आपने थंबनेल में सही पढ़ा, सही देखा। आप इस चाय से किसी को भी पटा सकते हो, किसी को अपना बना सकते हो। तो बने रहिए मेरी वीडियो के साथ, शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिए। और आज मैं जो आप लोगों को बताऊंगा वह औषधि आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगी और आप बड़ी आसानी से इसको घर पर बना सकते हो और किसी को भी पिलाकर अपना बना सकते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है shyamkumarkanwer, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल aao dekho all mix। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आप लोगों को स्वादिष्ट सेहत युक्त स्वास्थ्यवर्धक मोहनी चाय बनाने के लिए आप लोगों को ज़्यादा कुछ करना नहीं पड़ेगा। आप लोगों को सिंपली से जो मैं अभी बता रहा हूँ उन सब चीज़ों को इकट्ठा करके रख लेना है और उन सब को एक एक चम्मच समान मात्रा में मिलाने के बाद आप उसमें चीनी अपने स्वादानुसार मिला सकते हो। उसके बाद आपका चाय तैयार है। तो चलिए मैं उन क्या-क्या चीज़ों को मिलाना है, उन सभी औषधियों का मिश्रण कैसे तैयार करना है, उन सबको मैं बता दे रहा हूँ बारी-बारी से।
दोस्तों, अगर आप स्वादिष्ट सेहतमंद आयुर्वेदिक मोहनी चाय बनाना चाहते हैं तो बिल्कुल बना सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए गुलाब का फूल, कर्ण का फूल, अर्जुन की छाल, तुलसी के पत्ते, सौंफ, इलायची, लौंग, अदरक, दालचीनी। इन सबको आपस में मिलाकर इनको चूर्ण बनाकर इसको किसी बर्तन में एक उबाल आने तक उबाल लीजिए। उसके बाद इसमें स्वादानुसार मिश्री डाल लीजिए या चीनी डाल लीजिए। उसके बाद इसको छान कर रख लीजिए। अब इसमें अगर दूध मिलाना चाहें तो दूध के साथ, या फिर दूध नहीं मिला रहे हैं तो इसमें थोड़ी सी नींबू का रस निचोड़ कर इसको बड़े आराम से चाय की तरह पी सकते हैं। यह आयुर्वेदिक स्वास्थ्यवर्धक मोहनी चाय है। मोहनी चाय इसलिए है क्योंकि पहली बार जो भी पिएगा आपकी तारीफ़ करे बिना तो वह रह ही नहीं पाएगा, क्योंकि इसमें इतना स्वाद भरा होता है, कोई भी पीते साथ तुरंत आपकी तारीफ़ करने लग जाएगा। एक बार ट्राई ज़रूर करके देखना, इससे आप पियोगे तो शरीर में भी बहुत अच्छी इसकी असर होगी, आपके शरीर की स्वास्थ्य जो है बढ़ती चली जाएगी। आपकी श्वास की बीमारी, दमे की या फिर जो भी सर्दी जुकाम होता है वो सब ख़त्म हो जाएगी। इससे आपकी पेट की गड़बड़ी समस्या जो भी है वो भी धीरे-धीरे ख़त्म हो जाएगी। और इस चाय को पीने से आपके हृदय की जो भी रोग है वो भी ख़त्म हो जाएगी। इस चाय को पीने से आपकी थोड़ी बहुत चर्बी है वो भी घट जाएगी। इसके बहुत सारे लाभ हैं इस चाय को पीने से। तो इस चाय को अपने घर पर आप आसानी से बना सकते हो और आप किसी भी अपने मेहमान की मेहमान नवाजी अच्छे ढंग से कर सकते हो, उसका दिल जीत सकते हो, उससे तारीफ़ें बटोर सकते हो। तो आज की यह आयुर्वेदिक चाय की जानकारी दोस्तों आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना। हमारे चैनल में पहली बार देख रहे हो इस वीडियो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में आने वाले घंटी को ज़रूर दबाना।
तो।
आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, मिलते हैं और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, नमस्कार, जय हिंद।